नमस्कार दोस्तों, शो ऑफ एवरीथिंग चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूं और ये वीडियो है एक ऑनलाइन एप्लीकेशन है, उसके ऊपर ये वीडियो है। और इस एप्लीकेशन का यूज़ जितनी भी भारत सरकार की जितनी भी पंचायत है, चाहे वो पंचायत हो, चाहे वो ब्लॉक पंचायत है, चाहे वो ज़िला पंचायत है या स्टेट लेवल के ऊपर जो भी पंचायत है, इस एप्लीकेशन का यूज़ करती है। जो भी फाइनेंशियल एक्टिविटी होती है पंचायत स्तर पर, उसको मैनेज करने के लिए और लोगों को ट्रांसपेरेंसी के लिए इस सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाता है। जो भी फंडिंग सिस्टम्स होता है पंचायत का, इसमें इस एप्लीकेशन के द्वारा मैनेज किया जाता है। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन को चलाने के लिए सबसे पहले आपके पास एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। दूसरा, इसके अलावा आपके पास एक ब्राउज़र होना चाहिए जिस पे आप इसको चला सकें। तो मैंने इसको ओपन कर लिया है। जैसे मेरे पास जो ब्राउज़र है वो है क्रोम है। जैसे ये क्रोम ब्राउज़र है, इसको ओपन करने के बाद आपको जो ये एड्रेस बार आता है, यहाँ पे egramswaraj लिखना है। उस एप्लीकेशन का नाम है egramswaraj application. egramswaraj लिखने के बाद आपको egramswaraj पे क्लिक करना है। ये जो घूम रहा है गोल गोल, इसका मतलब होता है ये प्रोसेसिंग में है और ये अभी साइट खुल रही है। तो दोस्तों, ये है साइट है और इसका नाम है eGramswaraj, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज द्वारा बनाई गई ये एप्लीकेशन है। तो इसके अंदर जो भी फाइनेंशियल एक्टिविटी होती है वो की जाती है। इसके अलावा जो भी रेजोल्यूशन पंचायत स्तर पे पास की जाते हैं उसको भी इसके अंदर डाला जाता है और जिस एक्टिविटी के अगेंस्ट जो फंड आया होता है उसको यहाँ पे डाला जाता है। जो पंचायत स्तर पर काम चले होते हैं, जो एक्शन प्लान, जो फर्स्ट ईयर के काम या जिसको हम एक्शन प्लान बोलते हैं, जो फर्स्ट ईयर के काम जो एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं तो उसको एक्शन सॉफ्टवेयर में उसको मैनेज किया जाता है। तो इस तरह की एक्टिविटीज़ आप egramswaraj में देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है।
पहले क्या होता था, पी एस एप्लीकेशंस होती थी जो कि अलग-अलग एप्लीकेशन थी, जिसमें अगर आपको अकाउंटिंग एक्टिविटी करनी है तो प्रिया सॉफ्टवेयर उसको ओपन करना पड़ता था। इसी अगर आपको उसके अंदर प्लान चलाने पड़ते थे तो प्लान प्लस ओपन करना पड़ता था। अगर जो काम चला हुआ है उसके रिलेटेड एक्टिविटी करनी होती तो एक्शन सॉफ्टवेयर ओपन करना पड़ता था। तो उसी चीज़ को इन्होंने क्या करा है कि एक egramswaraj में ही आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो इस मेन एप्लीकेशन, इसका उद्देश्य यही है कि सारी चीज़ें आपको इसी में मिल जाएगी। तो दोस्तों मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करता हुआ आपको इसमें आपको जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ होती है उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको आपकी जो भी पंचायत है, अगर आपने उस पर यूज़र नेम और पासवर्ड सेव रखा हुआ है तो वो अपने आप लिस्ट में आ जाएगा। उसके बाद आपको कैप्चा जो है वो डालना है। कैप्चा एक सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है। तो आपको जो ये कैप्चा दिया है वही सेम आपको यहाँ टाइप करना है, one I L double eight A. उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आपका ये इसका जो इंटरफेस है इस तरह से खुलेगा। कौन से स्टेट से आप हो, कौन सी जेडपी है आपकी, कौन सी ब्लॉक पंचायत है और कौन सी आपकी ग्राम पंचायत है, वो आपको यहाँ पे दिखा देगा। इसके अलावा ये जो करंट में फाइनेंशियल ईयर चला होगा उसको दिखाएगा ये। इसके अलावा ये जो मेन्यू दिए हैं, देखिए दोस्तों जैसे मैंने पहले आपको बताया, अगर आपको अपनी पंचायत की प्रोफाइल मैनेज करनी है तो पंचायत प्रोफाइल पे जाएंगे। इसी तरह अगर आपको प्लान, अगर आपको रेजोल्यूशन, जो आपने रेजोल्यूशन में जो प्लान चढ़ाए हैं उसको, उसकी एक्टिविटी डालनी है तो प्लान में जाएंगे। इसी तरह आपको अगर फंडिंग से रिलेटेड पैसे के जो हिसाब किताब है वो करना है तो वाउचर ट्रांजैक्शन में जाएंगे। तो सब कुछ इस एप्लीकेशन में दिया है।
तो हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें जो फाइनेंशियल एक्टिविटी है उसको करेंगे। जो पंचायत स्तर पर कैश बुक होती है, जिसके अंदर पंचायत स्तरीय जो भी लेखे जोखे होते हैं वो उस रोकड़ बही में लिखे जाते हैं, तो उसको ऑनलाइन करने के लिए इस एप्लीकेशन का यूज़ किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको ये सुनिश्चित करना है कि आपके जो ट्रांजैक्शन है किस फाइनेंशियल ईयर की है। तो प्रेजेंट में जो 21-22 दिखा रहा है, तो अभी जो मेरी पंचायत है उसमें अभी इस 21-22 के वाउचर शुरू नहीं हुए हैं, तो मुझे क्या करना है, उसको स्विच यूनिट करना है। इस पर क्लिक करूँगा मैं, ये जो स्विच यूनिट है इस पर क्लिक करूँगा और जो मेरा फाइनेंशियल ईयर जहाँ से मैंने वाउचर एंटर करने हैं उसको सिलेक्ट करूँगा। आपको फाइनेंशियल ईयर चूज़ करना है 20-21, जो मेरी पंचायत, जो मेरा अभी बचा हुआ काम वो 20-21 का है और उसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे 20-21 आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, वाउचर ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है। सबसे पहले अगर आपको पता नहीं है कि मेरी लास्ट एंट्री कहाँ रही है, कहाँ मैंने एंटर करा है, मतलब कहाँ मैंने कैश बुक छोड़ी है, तो आपको रिपोर्ट पे जाके चेक करना है और किस महीने आपकी एंट्री लास्ट वाउचर कौन सा था तो आपको वो चेक करना है। तो रिपोर्ट पे जाके अदर रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे और अकाउंट वाइज कैश बुक पे क्लिक करेंगे। देखिए दोस्तों, ये जो रिपोर्ट्स है, अगर आपको जो भी अपनी कैश बुक इसकी रिपोर्ट्स देखनी है, जो भी यहाँ पे इसका लेबल बना हुआ है उसकी रिपोर्ट आपको दिख जाएगी। तो फ़िलहाल मैं अभी account wise cash book check करूँगा। अभी मुझे ये जानना है कि मेरा लास्ट वाउचर कहाँ तक डला है, तो उसको मैं चेक करने के लिए इस तरह का ये रिपोर्ट चूज़ कर रहा हूँ। आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है, फाइनेंशियल ना सॉरी सेलेक्ट द बैंक, कोई भी बैंक सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं। मंथ वाइज चेक करूँगा मैं। 20-21 मेरा फाइनेंशियल ईयर है और मैंने 3-4 दिन पहले ही वाउचर एंटर का जो लास्ट था वो मैंने एंटर करे थे। मुझे पता है पता है लास्ट वाउचर साइज मेरा अक्टूबर में डले हैं। तो अगर आपको पता नहीं है तो आप अप्रैल से लेकर बारी बारी सारे महीने चेक कर सकते हो। तो अक्टूबर पे क्लिक करा, फोर्टीन फाइनेंस और गेट रिपोर्ट पे क्लिक कर दिया।
तो देखिए दोस्तों, ये मेरे वाउचर डले हैं और लास्ट वाउचर जो है मेरा छब्बीस दस को डला था। हाँ, मुझे नवंबर महीने का भी चेक कर लेता हूँ कि नवंबर महीने का भी वाउचर डले हैं कि नहीं है। तो नवंबर पे क्लिक करूँगा तो देखिए नवंबर महीने का भी चार नवंबर 2020 को वाउचर डाला है मैंने, पाँच को भी डाला है। अब आपको अपनी कैश बुक पे देखना है और इसके बाद के जो भी वाउचर बचे हैं उसको आपने ऑनलाइन करना शुरू कर देना है। तो मेरा पाँच का डल गया है। अगर आप अब अपने आप कैश बुक में देख लीजिए कि कौन सा वाउचर है लास्ट, उसके बाद जो भी वाउचर आता है, चाहे वो पैसा आया है चाहे गया है, उस हिसाब से आपको एंटर करना है। तो इसके बाद जो वाउचर है मेरा वो पेमेंट का ही वाउचर है, तो मुझे वापस इधर आना है, उसको क्लोज़ करना है। उसके बाद दोस्तों आपको वाउचर ट्रांजैक्शन पे जाके, जैसे कि मेरी कैश में मुझे पेमेंट वाउचर डालना है तो पेमेंट पे क्लिक करूँगा मैं। देखिए दोस्तों, आप चार तरह के वाउचर डाल सकते हो, receipt voucher, payment voucher, counter voucher, general voucher. Receipt voucher का मतलब होता है जो पैसा आया है आपको रिसिप्ट वाउचर डालना है उसका। पेमेंट वाउचर अगर आपको पैसा देना है तो पेमेंट डालें, पेमेंट वाउचर डालेंगे। काउंटर वाउचर का मतलब होता है जो आपके पास कैश है वो बैंक में जमा करना है तो काउंटर वाउचर डालेंगे, या कई बार हम चेक निकाल के कैश कराते हैं तब भी काउंटर वाउचर डालेंगे। जर्नल वाउचर वो वाउचर होता है जैसे मान लीजिए हमने जो वाउचर डाले हैं उसमें से किसी का हेड गलत हो गया है तो उस हेड का सुधार करना चाहते हो आप तो जर्नल वाउचर डाल सकते हैं। तो मैक्सिमम जो वाउचर होते हैं दो ही यूज होते हैं, पेमेंट वाउचर और रिसिप्ट वाउचर। कभी-कभी काउंटर वाउचर भी यूज हो जाता है। तो जैसे अभी हम रिसिप्ट वाउचर डालना, अभी हम पेमेंट वाउचर डालेंगे, उसके बाद ऐड करेंगे। मैनेज का मतलब होता है जो ऑलरेडी वाउचर डल गया है उसके अंदर जो चेंज करना है तो मैनेज करेंगे, बट हम ऐड करेंगे अभी ऐड।
नेचर ऑफ पेमेंट में अगर आपको देखिए दोस्तों, नेचर ऑफ पेमेंट में चार पांच तरह के वाउचर हैं। जनरली जो यूज़ होता है एक्सपेंडिचर यूज़ होता है। इसके अलावा आता है ट्रांसफ़र। ट्रांसफ़र अगर आप एक पंचायत से दूसरे पंचायत को ट्रांसफ़र कर रहे हो तो ट्रांसफ़र वाउचर डलेगा। किसी को एडवांस दे रहे हो तो एडवांस डलेगा। रिसिप्ट कैंसिलेशन का अगर वाउचर डालना है तो वो डलेगा। ओपनिंग बैलेंस का कैंसिलेशन का करना है तो वो डल जाएगा। फंड डाइवर्जन का वाउचर, एक हेड से एक मद से दूसरे मद में पैसा ट्रांसफ़र करना है तो फंड डाइवर्जन वाउचर डलेगा। तो अभी हम एक्सपेंडिचर पे क्लिक करेंगे और उसके अलावा आपको किस मद का वाउचर डालना है आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों, आपके जो मद है जैसे फोर्टीन फाइनेंस और ओवन जो रिसोर्सेज है वो यहाँ पे आएंगे अदर रिसोर्सेज पे। इसके अलावा जो भी स्कीम्स है, चाहे वो स्टेट की है चाहे वो सेंट्रल की है, वो आपको इस पे मिल जाएंगी। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कौन से मद का आपका वाउचर है। तो फ़िलहाल मैं अभी फोर्टीन फाइनेंस का वाउचर डाल रहा हूँ, तो फोर्टीन फाइनेंस पे क्लिक करूँगा। उसके बाद drop down search, fourteen finance के भी दोस्तों दो कंपोनेंट है, एक बेसिक ग्रांट है, एक परफॉर्मेंस ग्रांट है। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपका जो बैलेंस है किस में है, बेसिक ग्रांट में है कि परफॉर्मेंस ग्रांट में है। तो मेरा जो है बेसिक ग्रांट में है। उसके बाद अब आपको अपनी कैश बुक में देखना है कि वाउचर किस तरह का वाउचर है। जैसा मेरा है रेलिंग ग्रिल निर्माण लूना और जो भी लिखा हुआ है, और नीचे लिखा होता है कि ये सैंड ली है, रेता लिया है, तो इसका मतलब ये सप्लाई एंड मटेरियल में आएगा। तो सप्लाई एंड मटेरियल के जो वाउचर है पच्चीस पंद्रह में डाल के। इसके अलावा ये जो हेड दिए गए हैं दिए दोस्तों, अब वो आपके कैश बुक के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पास किस तरह का पैसा जा रहा है, तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो मोस्टली जो है पच्चीस पंद्रह पैंतालीस पंद्रह ही यूज़ होता है। इसके अलावा सैनिटेशन का अलग होता है, हेल्थ का अलग होता है, वो आपको यहाँ पे ऐड सिलेक्ट करके आप उसका यूज़ कर सकते हो। आप देखिए दोस्तों, जो मेजर हेड होता है पच्चीस पंद्रह चार चार डिजिट का होता है। इसी तरह माइनर हेड जो होता है तीन डिजिट का होता है, ऑब्जेक्ट हेड दो डिजिट का होता है। देखिए दोस्तों, यही यही हेड सिस्टम है जिसके ऊपर जो स्टेट स्टेट एजी और जो कैग वाले हैं ऑडिट करते हैं, इसी के ऊपर ही ये क्वेरी चला के ये देख सकते हैं कि किस सरकार कितने, किस स्टेट को कितना पैसा गया है, किस मद में कितना पैसा गया है, किस किस मद में कितना पैसा आया है, हेड वाइज वो चेक कर लेती है। तो इसी के लिए हेड सिस्टम बनाया है। तो अब आपको देखना है ऑब्जेक्ट हेड में कि किसका ये क्या लिया हुआ है वाउचर में। तो जैसे हमने रेता लिया तो सप्लाई एंड मटेरियल में आएगा। इसके अलावा देखिए दोस्तों ये सप्लाई एंड मटेरियल का जितना भी सामान है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे सैंड ली हुई है यहाँ पे, तो सैंड या रेता, इसको लोकल भाषा में रेता भी बोलते हैं। तो आपको दो में से जो चूज़ करना है वो कर लीजिए। देखिए सैंड आ गया, सैंड पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद ये कितनी सैंड ली हुई है, जैसे 2.13 क्यूमीटर है तो 2.13 लिख दीजिए और यहाँ पे इसका अमाउंट लिख दीजिए। तो अमाउंट डालने के बाद दोस्तों किस तारीख का वाउचर है वो आपको चेक करना है। तो ये पाँच पार्टिकुलर में आपको उस काम का नाम लिखना है जैसा आपकी कैश बुक में लिखा होता है।
यहाँ पे काम लिखने के बाद आपको सिलेक्ट पे जाके आपको पैसा, आपने जो पैसा दिया है किस मोड में दिया है, कैश में दिया है, चेक में दिया है, डिमांड ड्राफ्ट में दिया है कि लेटर एडवाइस में दिया है, तो आपकी कैश बुक में लिखा होता है। तो जैसे इसमें आरटीजीएस करी है तो आपको लेटर एंड एडवाइस पे क्लिक करना है। उसके बाद डिटेल, बैंक अकाउंट सेलेक्ट करेंगे, अकाउंट नंबर, चेक नंबर। देखिए दोस्तों, अगर तो आपने आरटीजीएस के साथ के साथ चेक भी लगाया है तो चेक सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ कई पंचायत जो है आरटीजीएस के साथ चेक नहीं लगाती है तो वहाँ पे रहने दीजिए इसको। और यहाँ पे जो डेट है वो लिख दीजिए। इसके अलावा जो लेवल ट्रांजैक्शन टाइप है, देखिए जो तीन तरह का जो लेटर एंड एडवाइस में तीन तरह के ऑप्शन दिए जाते हैं। लेटर एडवाइस अगर आप ये सिलेक्ट करते हो तो आप एक नंबर भी यहाँ पे डालोगे तब भी ले लेगा ये। उसके बाद आता है लेवल ट्रांजैक्शन नेफ्ट। कई बार हम लेवल बना के ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। लेवल बना के मतलब ये हुआ कि हम बोलते हैं कि इंश्योरेंस का पैसा है। आ, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे कई बार बैंक में भी हम ट्रांजैक्शन करवाते हैं तो अगर हम उसमें नरेटर आता है कि भाई किसने पैसे ट्रांसफ़र किए, क्या ये इंश्योरेंस का पैसा है, क्या ये सुकन्या समृद्धि योजना का पैसा है, या जो बंदा ट्रांसफ़र कर रहा है उसका नाम लिखा हुआ आता है, तो ये दूसरा ऑप्शन ये है। जो तीसरा है ये है, इसमें भी आप एक नंबर दोगे तब भी चल पड़ेगा यहाँ पे। बट ये जो लेबल ट्रांजैक्शन है, आरटीजीएस है, इसमें भी लेबल बना के आप आरटीजीएस लिख सकते हो, बट इसमें जो है सोलह सोलह अंकों का डिजिट आएगा मिनिमम, सोलह से इक्कीस अंकों का डिजिट आपको डालना पड़ेगा। तो जो पंचायत है मैक्सिमम आरटीजीएस ही करती है। तो अब आरटीजीएस नंबर तो उन्होंने लिखा नहीं होता है, अगर कई पंचायत ने लिखा है तो वो लिख दो, पर जो आपने डाक डिस्पैच भी है या या जो आरटीजीएस बना के दी हुई है उसका नंबर लिख दो। अगर वो नंबर कम है तो एक्स्ट्रा डिजिट लगा के जीरो जीरो लगा के सोलह कर दो उसको। अगर वो भी नहीं लिखा हुआ है तो आपको क्या करना है, आपको अपनी कैश बुक में जिस तारीख को वाउचर डाला है वो तारीख डाल दीजिए, पर तारीख फॉर्मेट में नहीं डालना है उसको। पाँच ग्यारह दो हज़ार बीस और चार डिजिट लगा दो जीरो के, और जो आरटीजीएस का अमाउंट है लास्ट जो जो अमाउंट है आरटीजीएस का वो लगा दीजिए। तो इसी तरह ये सोलह नंबर बन जाएंगे। अगर सोलह से कम नंबर होंगे तो सॉफ्टवेयर ये मना कर देगा कि भाई आपके सोलह से कम नंबर है। इसी तरह आप यहाँ पे डेट, वही डेट डाल दो।
मैं सोलह से कम नंबर कर देता हूँ, क्या बोलता है ये सॉफ्टवेयर देखते हैं, और मैं सबमिट कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसने बोल दिया NEFT R T G S number is not valid length, सोलह से इक्कीस के बीच में नंबर होना चाहिए। तो मैं फिर चार भी जीरो लगा दूंगा इधर। अगर दोस्तों ये जो मैंने अमाउंट लिखा है eight seven five nine one, ये जो मेरा वाउचर है इतने का है, बट जो मैंने अमाउंट दिया है अभी पहला वाउचर जो है एक दो तीन पाँच चार मतलब डिजिट है इसका, जैसे एक बारह हज़ार तीन सौ चौरंजा का वाउचर डाला है मैंने। अब इस सतासी हज़ार पाँच सौ चौरानवे जो पान जो टोटल अमाउंट है, जब तक कि टोटल अमाउंट पेमेंट नहीं हो जाता आपको यही R T G S number डालना है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ, इस पर सबमिट कर दीजिए। To whom paid, check box, other, जिसको पैसा दिया उसका नाम लिखना है। ये वाला जो है, ये जो रिकॉर्डिंग है उसका है, इसका कुछ नहीं है सॉफ्टवेयर का, ये ये ऑप्शन अलग है। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। ये जो है ये प्रोसेसिंग हो रहा है, मतलब जो आपने वाउचर डाला है इसको प्रोसेस अभी सर्वर पे ये वाउचर डल रहा है, इसको प्रोसेस कर रहा है नेटवर्क के माध्यम से। जब तक यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नहीं आ जाती, नंबर नहीं आ जाता कुछ, तब तक आपको उसका वेट करना है। ये देखिए दोस्तों, ये नंबर आ गया कि fourteenfinance commission का दो हज़ार बीस इक्कीस का पेमेंट वाउचर सेवेंटी फाइव डल गया है। ओके कर दीजिए। इसके बाद अलग वाउचर, अलग अलग वाउचर डाल दीजिए। वैसे ही एक्सपेंडिचर फोर्टीन फाइनेंस, आपको कैश बुक पे देखना है कि क्या है इस वाउचर में क्या लिया हुआ है। इसमें भी कुछ सामान लिया हुआ है तो पच्चीस पंद्रह मटेरियल के लिए। मटेरियल अलग अलग आ सकता है हर किसी का। अगर हेल्थ का मटेरियल तो हेल्थ के मटेरियल में भी सप्लाई एंड मटेरियल आ जाएगा। तो आप, आप जिस हिसाब से आपका वाउचर है उस हिसाब से आप हेड सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें भी सैंड लिया हुआ है, अलग काम का है ये। तो ये सैंड आ गया दोस्तों। उसके बाद कितना सैंड लिया हुआ है, वन पॉइंट सेवन टू, और इसका रेट क्या है total, submit, voucher date, काम का नाम, उसके बाद mode of payment, letter advice, bank account, account number, date, level transaction. यहाँ पे दोस्तों वही जब तक ये पूरा जो आपने अमाउंट लिया था सतासी हज़ार पाँच सौ इक्यानवे का ये पूरा नहीं हो जाता, आपको वही R T G S number लिखना है ताकि आगे उससे ये आइडेंटिफाई हो जाके किस R T G S number से इतनी पेमेंट हुई है। तो उसके लिए मैं ये बता रहा हूँ पाँच ग्यारह दो हज़ार बीस चार जीरो और सतासी पाँच सौ इक्यानवे। टू होम पेड किसको दिया है, सीरी तो दोस्तों आ, ये थे पेमेंट वाउचर। तो अगर मैं सभी पेमेंट वाउचर दिखाऊंगा दोस्तों तो वीडियो लंबा हो जाएगा। तो I hope कि आपको आइडिया मिल गया होगा कि किस तरह से पेमेंट वाउचर एंटर करने हैं। देखिए ये एक्नॉलेजमेंट आ गई कि भाई आपका जो पेमेंट वाउचर डल गया है। तो इसी तरह दोस्तों आप वाउचर डालते जाइए। अगर आपको कहीं संशय लगता है तो रिपोर्ट में जाके अमाउंट वगैरह चेक कर लो। यहाँ से आप रिपोर्ट में जाके रिपोर्ट देख के वहाँ देख सकते हैं, जैसे other report, account wise cash book. अगर आपको कहीं कंफ्यूजन लगता है कि यार वाउचर डल, गलत डल गया है या अमाउंट कम बढ़ गया है, घट बढ़ गया है या घट गया है, तो आप रिपोर्ट पे जाके चेक कर सकते हैं। बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए, H D F C account number, month wise, get report. तो देखिए दोस्तों ये वाउचर डल गए हैं, आप इसको बड़ा प्लस करके बड़ा देख सकते हैं। तो ये आपको बता रहा है, देखिए देखो दोस्तों रिपोर्ट में क्या होता है, हर महीने का ओपनिंग बैलेंस आपको दिखाएगा। ये इतना ओपनिंग बैलेंस था, इतना पैसा आया तो इतना बन गया। ये जो है रिसिप्ट साइट है, ये पेमेंट साइट है। इतना पैसा यहाँ ओपनिंग बैलेंस बन गया, फिर इसका पैसा गया, इतना पैसा गया, टोटल इतना पैसा जा चुका है, इतना बचा हुआ है। तो आप इस रिपोर्ट में सब कुछ चेक कर सकते हैं दोस्तों। ये पेमेंट, ये जो है चाहे रिसिप्ट है चाहे पेमेंट है, आप इसका बैलेंस चेक कर सकते हो। तो अकाउंट वाइज मीन जो अकाउंट है उसके अकॉर्डिंग ये रिपोर्ट दिखाएगा। कई बार इसमें जो है कैश इन हैंड नहीं दिखाता है अकाउंट वाइज रिपोर्ट में, तो कई बार हमें क्या होता है ओवन रिसोर्सेज का कैश इन हैंड वगैरह चेक करना होता है, तो इस रिपोर्ट को आप अकाउंट वाइज चेक तब ना करें, तब आपको सिर्फ रिपोर्ट में जाके फाइनेंशियल ईयर जा, जाके अकाउंट रिपोर्ट पे जाके मंथली कैश बुक पे क्लिक कर सकते हैं और जनरल जो निधि का वाउचर है या ओवन रिसोर्सेज का जो कैश इन हैंड वगैरह है वो सब कुछ इस इस टाइप की रिपोर्ट में आपको दिखा देगा। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो में समझ आया होगा। अगर आपको कुछ पूछना होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जाके दोस्तों आप मुझसे पूछ सकते हो। तो अगर इस तरह का वीडियो आपको दोस्तों देखने हैं पंचायत स्तर के जो भी एप्लीकेशंस हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस चैनल में मैं इस तरह की वीडियो डालता रहता हूँ। तो थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।